हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं एम के फौजी और आप देख रहे हो offline government job 2024 YouTube channel. आज की इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही धमाकेदार वैकेंसी है। जी हां दोस्तों, ये Army Public School Pithoragarh Uttarakhand के लिए वैकेंसी रहने वाले। इसमें दोस्तों सबसे बढ़िया है आठवीं से लेकर दसवीं पास के लिए बहुत बढ़िया बढ़िया वैकेंसियाँ आई हैं। तो साहिबान एक बार वीडियो को पूरा वॉच जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसके अंतर्गत मैं आपको फ्री फॉर्म प्रोवाइड करने वाला हूं जो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा। उसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। उसके अलावा आपको OFFLINE FORM भर के भी प्रोवाइड किया गया। आपको आज का फॉर्म एक न्यू पैटर्न के आधार पर भरा गया है, तो फॉर्म को एक बार जरूर चेक कीजिएगा ताकि दोस्तों जो रिमार्क्स आ रहे थे वो एकदम कम हो जाए। आपको इस वैकेंसी के अंतर्गत की बात बताई जाए तो दोस्तों सभी जातियों के लिए फॉर्म रहने वाला है। आप इंडिया के हो और इसके अलावा आपके कोई सी भी कैटेगरी के हो, चाहे ओबीसी से हो, चाहे जनरल से हो, चाहे एससी से हो, चाहे एसटी से हो, सभी के लिए वैकेंसी है। पदों की बात करें तो दोस्तों 43 इसमें वैकेंसी रहने वाली है। आपके लिए एमटीएस, माली, store keeper, cook, washerman, helper, waiter and ward, सफाई कर्मचारी, driver, house boy, electrician, plumber, carpenter और नाई, इन सब की वैकेंसी इसमें रहने वाली है। बात करूंगा दोस्तों इसकी सारी डिटेल्स की, इसके अलावा इसके फॉर्म की भी आपको पूरी जानकारी मिलने वाली कि आपको फॉर्म भरना कैसे है। तो एक बार दोस्तों पूरा वीडियो इसीलिए बोल रहा हूं कि आपको वॉच करना चाहिए ताकि आपसे कोई गलती ना हो। तो चलिए दोस्तों वैकेंसी के ऊपर अभी हम चलते हैं कि वैकेंसी में आपको क्या मांगा गया है और कितने पद इसमें रहने वाले हैं। बात करें दोस्तों 43 पदों के लिए तो दोस्तों पद की बात करें तो ड्राइवर के लिए चार पद आज में इसमें रहने वाले हैं। ग्यारह हजार दो सौ निन्यानवे रुपये आपको मासिक मिलने वाला है। साथ ही दोस्तों दसवीं पास और लाइसेंस आपके पास होना जरूरी है। लाइसेंस कोई सा भी हो चल जाएगा। दोस्तों पद और भी दोस्तों ज़्यादा है तो आपको दोनों साइड में बताएंगे तो एक बार आप ज़रूर पूरा वीडियो जरूर वॉच कीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए, तो दोस्तों आपको इसमें दो पद मिलने वाले हैं। ग्यारह हजार नौ सौ दो सौ निन्यानवे रुपये इसमें भी पेमेंट मिलेगा। टेंथ पास आपसे मांगा गया है। आठ दोस्तों सबसे इसके अंतर्गत वॉच एंड वार्ड बॉय के हैं। इसमें दोस्तों आपको दस हजार छः सौ पचपन रुपये मिलेंगे और आठ ही पास आपको मांगा गया है। मालिक की दो पोस्ट रहने वाले हैं, इसके लिए भी आठ ही पास इसमें मांगा गया है। नाई के लिए दोस्तों आपको ज्ञान होना चाहिए कटिंग करने का, इसके लिए भी वैकेंसी आई है। प्लम्बर की, कारपेंटर की, इसमें दोस्तों संबंधित ट्रेड में आपका आईटीआई मांगा गया है। हाउस बॉय के दोस्तों पांच वैकेंसी हैं, इसमें दसवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। बात करें दोस्तों अनोदर के लिए दोस्तों सफाई कर्मचारी के साथ आवेदन है, इसके लिए आठवीं पास होना जरूरी है। दस हजार छह सौ पचपन रुपये आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों इलेक्ट्रीशियन के लिए एक पद है। इसके अलावा वॉशरमैन के लिए दो पद है, आठवीं पास होना चाहिए और ट्रेड का ज्ञान उसको होना चाहिए। कुक के लिए दोस्तों तेरह हजार रुपये आपको मिलेंगे, दसवीं पास आप होना चाहिए और कुकिंग का ज्ञान आपको आना चाहिए। सहायक कुक, इसके में अंतर्गत आपको आठवीं पास और कुकिंग का ज्ञान मांगा गया है। वेटर के लिए दोस्तों आठवीं पास होना चाहिए और वेटर का ज्ञान आपको होना जरूरी है। मसालची के लिए दोस्तों आठवीं पास, साथ ही हेल्पर के लिए दोस्तों आठवीं पास मांगा गया है। इसके अलावा दोस्तों आपके इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट रहने वाले हैं वो इसके बारे में बताऊंगा। इसके अलावा दोस्तों आपको आवेदन के अंतर्गत इसमें दो चीजें बताई गई है, तो आपको ध्यान से देखना है कि आपको दोस्तों आवश्यक दस्तावेजों को पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हो, लेकिन साहिबान इतना ही काफ़ी नहीं है, सभी आवेदकों को आवेदन पत्र ईमेल द्वारा भी भेजना है। जी हाँ साहिबान, आपको दोनों माध्यम से आपके जो फॉर्म भरोगे दोनों माध्यम से भेजना है। ईमेल आईडी आप नोट कर लीजिए साहिबान, A P S Biju Pithoragarh at A V S Singh India at education dot in इसकी ऑफिशियल ईमेल आईडी है। वहाँ पे आपको सिंगल पीडीएफ में सारे दोस्तों फॉर्म, आपके डॉक्यूमेंट्स, आपको जो भी डॉक्यूमेंट है पूरे एक सिंगल पीडीएफ बनाना, अलग अलग आपको नहीं भेजना है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट की चर्चा मैं बाद में करूंगा, लेकिन एक बार पहले अभी हम फॉर्म भर लेते हैं। उसके अलावा आपको एक चीज़ का और नॉलेज होना चाहिए कि इसमें आवेदन शुल्क सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट मांगा गया है। बैंक ड्राफ्ट किस नाम से कटेगा दोस्तों? General BC Joshi army public school Pithoragarh के पक्ष में दे हैं। बैंक ड्राफ्ट के जो आप कटवाओगे उसको बाद में आपको एक स्लिप मिलेगी। स्लिप के पीछे आपको दोस्तों आपका पूरा नाम, पता तथा मोबाइल नंबर और किस पद के लिए आप आवेदन भर रहे हो उसका आपको नाम लिख देना है। इसके अलावा <clears throat> आपको आवेदन के और भी जानकारी मिलेगी, लेकिन उसके बाद में कब आपको फॉर्म अप्लाई करना सिखा देता हूँ, उसके बाद में आपको जानकारियाँ दूंगा। तो दोस्तों आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए दोस्तों इजी स्टेप में बताया गया है कि आपको करना क्या है। तो दो, दोस्तों चलिए हम फॉर्म भर के अभी बताते हैं कि आपको शुरुआत में क्या करना है। तो दोस्तों ये फॉर्म एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में। उसके लिए आपको इसमें लिखा हुआ है दोस्तों, application form for the post of group D staff in general BC Joshi APS Pithoragarh for the period of एक अप्रैल 2024 टू इकतीस मार्च 2025। Application for the post of, कौन सी पोस्ट के लिए आप आवेदन भर रहे हो दोस्तों? मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए, या आप जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन भरना चाहते हो कैंडिडेट, उसका यहाँ पे आपको सिंपली नाम लिख देना है। Detail of bank draft, R S सौ का जो आप बैंक ड्राफ्ट कटाने वाले हो उसका दोस्तों बैंक डीडी जो नंबर आपको मिलने वाला है वो यहाँ पे आपको मेंशन करना है। पर्सनल डाटा दोस्तों ध्यान रखिएगा साहिबान, आपको पूरा फॉर्म ही ब्लॉक लेटर के अंतर्गत भरना है, सिर्फ नाम नहीं, पूरा फॉर्म ब्लॉक लेटर के अंतर्गत भरना है। ध्यान से वापस सुन लीजिएगा। तो आपको सबसे पहले आपका नाम भरना है। नाम के नीचे आपको दोस्तों अगर महिला कैंडिडेट तो वाइफ ऑफ लिख सकती है, या कोई मेल कैंडिडेट लिख सकता है कि कोई डॉक्टर किसी के अप्लाई करे तो वो आपको इसमें टिक कर देना है।
उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या रहने वाली है वो इसी जो फॉर्मेट मैंने लिखा है उसमें आप लिख सकते हो। उसके अलावा इसके अंतर्गत मांगी गई है कि आपकी डेट 1 अप्रैल 2024 को कितनी हो जाएगी वो आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। कैलकुलेट करने के बाद यहाँ आपको, आपको लिखना होता है। नेशनैलिटी के अंतर्गत आपको इंडियन कर देना है। इंडियन करने के बाद आपको स्टेट में राजस्थान या जहाँ जिस भी स्टेट के आप हो उस स्टेट का आपको यहाँ पर सिंपली नाम लिखना है। एड्रेस के अंतर्गत की बात मायने यह है कि आप एड्रेस तो लिख देते हो साहिबान, लेकिन पिन कोड छोड़ देते हो, तो आपको एड्रेस के साथ जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, विलेज पड़ता है या दोस्तों पिन कोड आपको पक्का मेंशन करना है। उसके बाद की बात बताऊं तो दोस्तों उसके बाद में आपको जो मोबाइल नंबर मिलने हैं, आपके जो भी मोबाइल नंबर है वो आपको पक्का मेंशन करना है। Email ID in block letter, आपकी जो ईमेल आईडी वो भी आपको ब्लॉक लेटर के अंतर्गत ही लिख देनी है। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पेज। सेकंड पेज के अंतर्गत अभी हम चलते हैं दोस्तों। सेकंड पेज में ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना। अगर आपने कहीं दोस्तों कोई नौकरी कर रहे हो या कोई टीचिंग कर रहे हो तो उसकी डिटेल यहाँ पे देना है, या कोई भी आपको काम कर रहे हो तो उसकी डिटेल यहाँ पे आपको देना है, कहाँ पे आप काम कर रहे हो, कौन सी इंस्टीट्यूशन है या क्या आप काम कर रहे हो उसकी जानकारी आपको देना है, कितनी सैलरी आपको मिल रही है। उसके बाद में आपको फैमिली <clears throat> डिटेल आपकी देनी है। अगर आप मेरिड मेरिड हो तो दोस्तों आपको नीचे आपको जो वाइफ का नाम है या किसके का भी नाम आपको लिखना है, जो सपोज है आपके उनका। उसके अलावा दोस्तों नेम ऑफ चिल्ड्रन, अगर आपके बच्चे भी हैं तो उनकी जानकारी देनी है। अगर आप सिंगल हो तो कोई जानकारी नहीं देना है। एजुकेशनल रिकॉर्ड्स की बात करें तो दोस्तों किसी साहिबान की अगर आठवीं पास है तो यहाँ पे जिस फॉर्मेट में मैंने लिखा है उसी फॉर्मेट में आठवीं की डिटेल दे देनी है। अगर आपकी हायर एजुकेशन किसी ने कर रखी है, अगर आईटीआई वगैरह किसी ने कर रखी है तो पूरी डिटेल्स दोस्तों इस कॉलम में बढ़ सकता है। इसके अलावा दोस्तों ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन कोई भी आपने कर रखी है रेगुलर बेस तो आप इसकी जानकारी दे सकती है। कोई आपको इनाम मिला हो, मेरिट मिली, स्कॉलरशिप मिली है, उसकी जानकारी यहाँ पे मांगी गई है। 6 नंबर कॉलम में आपको पूछा गया है लैंग्वेज, आप कौन सी लैंग्वेज पढ़ सकते हो और स्पीक बोल सकते हो, तो हिंदी और इंग्लिश आपको इसमें लिखना है। अगर अदरवाइज आप इंग्लिश नहीं जानते तो केवल हिंदी लिख दीजिएगा। तो दोस्तों दूसरा पेज भी हो गया कंप्लीट, क्योंकि उसमें उतना ज़्यादा आपसे जानकारी नहीं मांगी गई थी। उसके बाद में दोस्तों इसमें एक्सपीरियंस का पूछा गया है, तो मैं सोचता हूँ किसी को उतना एक्सपीरियंस नहीं है। अगर आपको है साहिबान किसी इंस्टीट्यूट या किसी कॉलेज में तो आपको यहाँ पे भर देना है। इसके अलावा दोस्तों हेल्थ का आपको सेफ वन लिख देना है, यानी आप ठीक ठाक हो, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं है। इसके अलावा इसके दोस्तों बी कॉलम में पूछा गया कि आपको किसी कोई मेडिकल ट्रीटमेंट चल रहा है या कुछ डिसीज या कोई बीमारी है, तो यहाँ पर अगर है तो आपको उसके बारे में जानकारी दे देना, अदरवाइज नील कर देना है। Are you different, ये इसको खाली छोड़ दीजिए। नंबर नाइन्थ में लिखा है आपको कोई कंप्यूटर का नॉलेज है तो उसके आपको यहाँ पे जानकारी दे दीजिए। अगर नॉलेज है तो आपको जो सर्टिफिकेट है आपके पास उसको सेपरेट इसके साथ में अटैच करना है। अदर एक्टिविटीज़ में अगर आपने शामिल हुए हैं तो उसकी जानकारी दे देनी है। उसके बाद में आपको दोस्तों नेक्स्ट पेज में मिलेगा Give name of two reference, कौन जो आपको सजेस्ट कर रहे हैं इस पोस्ट के लिए उनका आपको नाम लिख देना है, जो आपके रिलेटिव्स नहीं होना चाहिए, यानी आपका दोस्तों कहीं दूर के कोई कैंडिडेट हो जो आपको जानता है उसका नाम एड्रेस यहाँ पे आपको लिख देना है। उसके बाद में दोस्तों एग्रीमेंट के ऊपर आपको साइन कर लेना है, उसको अच्छे से पढ़ लेना है क्या और रूल और रेगुलेशन इसमें मांगा गया है और क्या आपको इसमें देना है। इसके नीचे आपको डेट डालना है जिस डेट को आप पोस्ट कर रहे हो, और उसके बाद में आपको सिग्नेचर कर देना है। आपको दोस्तों जो आपको फॉर्मेट मिलने वाला है लिफाफे का वो इस प्रकार का है, क्योंकि इसमें डुअल लिफाफा नहीं मांगा गया है, सिंगल लिफाफा मांगा गया है। तो एक बार आपको इसमें <clears throat> जिस फॉर्मेट में बताया गया उसी फॉर्मेट में भरना है। तो लिफाफे के दोस्तों फ्रंट पेज फ्रंट साइड में आपको लिखना है application for the post of, कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो उस पोस्ट का नाम, कैटेगरी आपकी क्या है ओबीसी जनरल, उसको आपको यहाँ पे लिखना है। टू जहाँ पे लिखना है वहाँ पे टू लगाना है, और जो मैंने एड्रेस लिख रखा है आपको कॉपी पेस्ट कर देना है। एड्रेस एकदम बढ़िया लिखा है, आप फिर भी एक बार फॉर्म में जरूर चेक कीजिएगा। Principal general BC Joshi army public school Pithoragarh, post office बिन, डिस्ट्रिक्ट है पिथौरागढ़, आगे पिन कोड है दोस्तों छब्बीस पच्चीस जीरो वन उत्तराखंड। उसके बाद में आपको क्या करना है दोस्तों, उसके बाद में आपको बैक साइड में आ जाना है। बैक साइड के अंतर्गत आपको फॉर्म लिखना है। फॉर्म लिखने के बाद सेल्फ का एड्रेस यहाँ पे लिखना होता है। सेल्फ का एड्रेस सबका अलग अलग रहने वाला है, इसलिए आपका ये एड्रेस यहाँ पे आपको चिपका देना है। ध्यान रखिएगा इस एड्रेस को दोस्तों आपको गौर कहीं पे नहीं लगाना है। जो आप ईमेल के थ्रू दोस्तों आवेदन भेजोगे उसके ऊपर भी सेम चीजें यही लिखनी है। Application for the post of, जैसे मल्टीटास्किंग स्टाफ हो गया, कैटेगरी ओबीसी, और आपको जो सिंगल पीडीएफ ईमेल में बनाना है वो आपको भेजना है। तो दोस्तों आपको मैंने ईमेल आईडी के थ्रू भी बता दिया और पोस्ट ऑफिस में कैसे भेजना है उसकी भी जानकारी दे दी है। अभी बात आती है डाक टिकट की। डाक टिकट इसमें कितना का लगाना है, तो दोस्तों जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स का और फॉर्म का वेट होता है, लिफाफे का वजन होगा, वजन के अनुसार इसके ऊपर डाक टिकट आप ऑन द पोस्ट ऑफिस जाके लगवा के भेज सकते हैं, या आपको दोस्तों डीबीएम में भी भेज सकते हैं, बेटर रहेगा। आप दोस्तों आपने हैंड से डाक टिकट लगा के इसके ऊपर भेज सकते हैं। ध्यान रखिएगा साहिबान, जो आप डॉक्यूमेंट भेज रहे हो वो डॉक्यूमेंट पूरे सेल्फ अटेस्ट होने चाहिए, यानी आपके पूरे सिग्नेचर होने चाहिए तभी आप भेजना, अदरवाइज दोस्तों फॉर्म कई बार रिजेक्ट हो जाता है उस एक छोटी सी कमी के कारण। अभी आपके दोस्तों जो डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से रहने वाले उसकी आपको एक बार जानकारी दे देता हूँ। तो दोस्तों आपको ईमेल आईडी के ऊपर आपका कॉल लेटर आएगा, उसकी मैं बता देना चाहता हूँ। आपके डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपके जो भी एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स है वो आपको यहाँ पे भेजने हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके लास्ट डेट की भी बात करने वाला हूँ, तो दोस्तों वेट करके कहीं नहीं जाइए फॉर्म छोड़ के। जन्म तिथि है तो दसवीं की मार्कशीट आपको लगाना है, मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र प्रतिलिपि आपको लगाना है, आधार कार्ड, वोटर कार्ड की फोटोकॉपी आपको भेजना है। अगर आपको एक सर्विसमैन हो तो आपको संबंधित प्रमाण पत्र भेजने होते हैं। अनुभव प्रमाण पत्र यदि किसी पद से संबंधित है, आपको लग रहा है भाई हाँ ये इससे अच्छा रहेगा, तो आप वो भेज दीजिए। सौ रुपये का जो बैंक ड्राफ्ट है वो आपको साथ में भेजना है। एक अतिरिक्त पासपोर्ट साइज का फोटो आपको उसी लिफाफे में डाल के भेजना है ताकि आपको जो कॉल लेटर आए उसके ऊपर आपका लग के आ जाए। अभी आपको सावधानी क्या क्या रखनी है उसकी जानकारी आपको ले लीजिए। हमने आपको आवेदन पत्र सभी कॉलम स्पष्ट और अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में भरना है, वो हमने कर दिया। आवेदन में किसी प्रकार की कटिंग या ओवरराइटिंग या व्हाइटनर का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। एक लिफाफे में एक ही आवेदन आपको भेजना है, ये नहीं कि आप दो चार पोस्ट के लिए एक ही लिफाफे में भेज दीजिएगा। सभी प्रमाण पत्रों और डॉक्यूमेंट्स को आपको उचित प्रकार से जो आपको बताया है उसी प्रकार से लगा के भेजना है, एक के नीचे एक। ये जानकारी काट कर आप अपने पास रख ले। आवेदन के साथ इस फॉर्म को नहीं भेजना है। परीक्षा के लिए आने पर आपको कोई टीए या डीए नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा नंबर जो आठ है वो है इम्पोर्टेंट। केवल शॉर्टलिस्ट आवेदकों को ही साक्षात्कार परीक्षा की सूचना मोबाइल अथवा ईमेल आईडी पर भेजी जाएगी। अधिक जानकारी अगर आप सभी साहिबानों को चाहिए तो आप दोस्तों 9 फरवरी 2024 का दैनिक जागरण देहरादून अवश्य देखिए, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो कैसा लगा हमारा वीडियो बताएगा जरूर। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस फॉर्म की लास्ट डेट है दोस्तों 28 फरवरी 2024, तो उससे पहले पहले फॉर्म को भेज दीजिएगा, क्योंकि लास्ट डेट तक आप ईमेल आईडी से भी फॉर्म को भेज सकते हो। तो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।